Hello Everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, दिल्ली यूनिवर्सिटी के Campus Of Open Learning ने कुछ Short Term Courses लॉन्च करे हैं और ये जो कोर्सेज़ हैं, इस कोर्सेज़ में SOL का बच्चा, Ncweb की स्टूडेंट्स या फिर कोई रेगुलर कॉलेज के बच्चे भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं। प्रेफरेंस इसमें SOL और Ncweb के स्टूडेंट को दी जाएगी। ये कोर्सेज़ जो हैं आपके Short Term Courses हैं। इन कोर्सेज़ को आप Campus Of Open Learning से कर सकते हो, जो कि केशवपुरम में है। 2021-22 सेशन के लिए जो एडमिशन प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो गया है। तो चलिए पहले डिस्कस करते हैं कौन-कौन से कोर्सेज़ ये जो कैंपस है ये ऑफ़र करता है और क्या उसका फ़ीस स्ट्रक्चर है। तो ये है official website C O D dot C O L dot D U dot A C dot in. इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आप देखोगे कोर्सेज ऑफर्ड का आपको ऑप्शन नज़र आएगा। इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे जाने के बाद आपको नंबर ऑफ़ कोर्सेज कौन-कौन से ऑफ़र करे जाते हैं उसकी एक लिस्ट आपको यहाँ पर मिलेगी। जैसे यहाँ पर है मेडिकल ट्रांसक्रिप्शन, ये कोर्सेज छः महीने का है, इसकी फ़ीस कितनी है, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ फ़ीस है। और यहाँ पे ये किस के साथ एसोसिएशन में होकर ये कोर्स लॉन्च करा गया है। अगर कोर्स के बारे में आपको पूरी डिटेल जानकारी चाहिए, जैसे अगर सपोज़ करो मुझे सॉफ्ट स्किल्स के बारे में जानकारी चाहिए तो मैं सॉफ्ट स्किल पे क्लिक करूँगा तो मेरे सामने एक पीडीएफ ओपन हो जाएगा। इस पीडीएफ में इस कोर्सेज़ की जानकारी दी गई है कि the courses is design to increase the employability skills of under graduate seeking job opportunity in the corporate sector. तो सॉफ्ट स्किल्स जो है ये आपको जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए मदद करेगा। The major objective of this course is develop I can do it approach, increase the confidence and boost the self image to enhance communication skills, ability to present oneself effectively in front of interviewer, interview board and emerge as a winner. Eligibility यहाँ पे क्या क्या लिखी हुई है, all the student of colleges and department of University of Delhi are eligible to apply. Student of school of open learning and non college women education board will be given preference. यहाँ पे सभी कोर्सेज में SOL और Ncweb के स्टूडेंट को प्रेफरेंस दी जाएगी। और ये सभी कोर्सेज, ऐसा नहीं है कोई इसमें पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी होगी। आप SOL में पढ़ रहे हो, Ncweb में पढ़ रहे हो, किसी भी कोर्स में, किसी भी ईयर में आप इसमें एडमिशन ले सकते हो, या फिर अगर आप रेगुलर कॉलेज में पढ़ रहे हो तो भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। The amount shown as the total cost is tentative and likely to change. Amount दिखा रहा है सात हज़ार रुपये, ठीक है। ड्यूरेशन दो महीने का है। टाइमिंग आपकी लिखी हुई है ढाई से साढ़े चार, मंडे टू फ्राइडे इसकी क्लास होगी। Admission of open information is available in this website for registration and other detail contact. ये यहाँ पे सेंटर का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। ये एक पर्टिकुलर कोर्स की डिटेल देखिए। अब जैसे मुझे और कोर्सेज की डिटेल देखनी है मैं नीचे आऊँगा, ये एयरपोर्ट मैनेजमेंट का नाम काफ़ी इंटरेस्टेड लग रहा है देखने में, तो एयरपोर्ट मैनेजमेंट का हम पीडीएफ डाउनलोड करते हैं। तो इसके बारे में बताया जा रहा है कि इसके course, highlight of the course क्या है। Introduction to ground handling and airport infrastructure, introduction to national and international bodies, aircraft, world geography, check in passenger services. तो एयरपोर्ट के अंदर जितनी भी सर्विसेज होती हैं, जितने भी एम्प्लॉय होते हैं, वो क्या-क्या एक्टिविटी करते हैं, क्या-क्या उनको ड्यूटीज़, ड्यूटीज़ दी जाती हैं, उसके बारे में यहाँ पे जानकारी है। Passenger with special needs, passport and visa, और mishandle baggage introduction, baggage sorry, selection criteria, all applicant will have to undergo a screening test. यहाँ पे स्क्रीनिंग टेस्ट होगा आपका इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। मोस्ट ऑफ द कोर्सेज में एडमिशन आपका डायरेक्ट होगा और first come first serve basis पर इसमें एडमिशन होगा, यानी कि जो पहले फॉर्म फिल करता है उसका एडमिशन पहले होगा, हो जाएगा। ठीक है। बाकी इस कोर्स के अलावा जितने भी अदर कोर्स हैं, जैसे मैं और नीचे आऊँगा तो यहाँ पर है, मैं और नीचे आता हूँ तो यहाँ पे है फैशन स्टाइलिंग का कोर्स। इसको फैशन स्टाइलिंग हम डाउनलोड करते हैं। ये फैशन स्टाइलिंग भी छः महीने का कोर्स है, छब्बीस हज़ार रुपये इसकी फ़ीस है। इसके सामने पीडीएफ डाउनलोड हो गई, let's begin our journey into the world of fashion. तो ये कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है, ठीक है जी। आप इसकी इंफॉर्मेशन इस पीडीएफ से डाउनलोड करके इसको देख सकते हो। इसके बाद हम वापसी पीछे आते हैं और वापसी पीछे आते हैं। ये कोर्सेज़ की जानकारी आपने यहाँ से ले ली। अब जो है हमारी दूसरी बात और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, वो है एडमिशन अप्लाई कैसे करना है। आप इसी वेबसाइट पर ओपन रहोगे, नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लेटेस्ट न्यूज़ के सेक्शन में लिखा हुआ आ रहा है एडमिशन ओपन 2021-22। इसका मतलब साफ साफ ये है कि एडमिशन आपके ओपन है। इस ऑप्शन पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे एक फॉर्म ओपन करके दिखाएगा। पहले तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रहा है कि सभी यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस और एस ओ एल और एन सी वेब के लिए ये कोर्सेज ओपन है और एस ओ एल और एन सी वेब के स्टूडेंट को प्रेफरेंस दी जाएगी। How to apply, most of the courses are based on first come first serve, यानी कि ज़्यादातर जो कोर्सेज हैं वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेस पर है। आप कोर्स की पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हो कि आपके कोर्स का सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है। Therefore you are advise to contact visit office after filling the form for confirmation of your seats. आप पहले फॉर्म फिल करोगे, फॉर्म कहाँ है, यहाँ पे आप नीचे आओगे तो ये रहा फॉर्म, इस फॉर्म को आप फिल कर दोगे, ठीक है जी। इस फॉर्म को फिल करके इसका प्रिंट आउट जो भी आएगा वो आप लेकर रख लोगे। फिर उसको प्रिंट आउट लेने के बाद ढाई सौ रुपये की रजिस्ट्रेशन फ़ीस, उसका डिमांड ड्राफ्ट, कोर्स की फ़ीस, उसका डिमांड ड्राफ्ट, प्लस कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर हैं। डॉक्यूमेंट्स में मैं आपको बता दूँ, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ आप लेकर जाना, please bring one latest passport size photograph, your academic document from class tenth onward, class tenth की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट लेकर चले जाना, ठीक है जी। और ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, तो फर्स्ट ईयर की मार्कशीट लेकर चले जाना, आप डाउनलोड कर सकते हो वेबसाइट से।
और वही एक आईडी प्रूफ ले जाना, आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड जो भी आपके पास है, along with your registration fees that is ढाई सौ रुपये, डिमांड ड्राफ्ट या कैश। रजिस्ट्रेशन फ़ीस आप डिमांड ड्राफ्ट या कैश में ले जा सकते हो। And course fees as describe on website, जितनी भी वेबसाइट पर कोर्स फीस है वो आप लेकर जाओगे। Course fees must be submitted in the form of demand draft. Course fees जो होगी डिमांड ड्राफ्ट के फॉर्म में आप सबमिट करोगे और रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के फेवर में आप डिमांड ड्राफ्ट बनवाओगे। तो ये तो प्रोसीजर है एडमिशन अप्लाई करने का। नीचे फॉर्म भी गिवन है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है दोस्तों कि यहाँ पे आपको अप्लाई करने के लिए कैंपस जाना ही पड़ेगा, चाहे आप ऑनलाइन ये वाला फॉर्म फिल करो, इस फॉर्म को लेकर फिर जितने भी डॉक्यूमेंट और मैंने फ़ीस बताई उसको लेकर आपको कैंपस जाना पड़ेगा। कुल मिलाकर बात यह है कि अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है, आप दिल्ली में हो तब तो इसमें जाकर अप्लाई कर सकते हो, कैंपस जाकर अपना कंफर्मेशन कर सकते हो, क्योंकि घर बैठ के इसमें अप्लाई तो हो जाएगा ऑनलाइन, उसके बाद का जो प्रोसीजर है उसके लिए आपको कैंपस जाना ही पड़ेगा, क्योंकि इस वेबसाइट पर भी आपको पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। ठीक है, पूरी जानकारी इस वेबसाइट पर नहीं है, इसलिए बेहतर है कि ये वाला फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म फिल करें, इसका प्रिंट आउट लें और जो फीस वगैरह मैंने बताई है वो सब चीज़ें लेकर आप यूनिवर्सिटी जाइए। आपके मन में दिमाग में डाउट आएगा कि सर ये जो मैंने फॉर्म फिल कर दिया उसके बाद जो कोर्स फीस है वो इमीडिएटली सबमिट होगी। देखो यार, सिंपल सी बात है कि आप फॉर्म फिल कर दो और एक बार कैंपस हो ही आओ, उनसे पूछो जाकर कि सर जी कोर्स फीस हाथ क्या जमा करनी है, उसके फिर उसके लिए थोड़ा टाइम मिलेगा, तो वो चीज़ आपको कैंपस जाकर ही पता चलेंगी। ठीक है जी। तो इसके बाद अलावा एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप क्लिक करोगे सबसे लास्ट में click here for registration form, यहाँ पर भी एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि इस इस फॉर्म को आप प्रिंट आउट लेके इसको अपनी हैंड राइटिंग में फिल करके भी फिजिकल फॉर्म में सबमिट कर सकते हो। फिजिकली तो आपको जाना ही पड़ेगा, चाहे आप फॉर्म फिजिकल सबमिट करो या फिर फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करो, आपको कैंपस में विजिट करना पड़ेगा in order to take admission. ठीक है। अच्छा, ये तो बात हो गई एडमिशन प्रोसीजर की, क्या किस तरह से होगा। इसके बाद यहाँ पर इंक्वायरी फॉर्म का एक ऑप्शन है इनकी वेबसाइट पर, यहाँ पर आप जाओगे, अपना नाम लिख देना, अपना ईमेल, अपना फ़ोन नंबर, जो भी आपकी क्वारी है उसको सबमिट कर देना। आपके ईमेल पर आपकी क्वारी का रिप्लाई आ जाएगा। मेरा रिप्लाई आया था इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ ये चीज़ भी। वापसी पीछे आते हैं, वापसी पीछे आते हैं तो कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन है, इनसे चाहो तो कॉन्टैक्ट अस पर जाके इनका मोबाइल नंबर, लैंडलाइन नंबर इसमें है, यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप। ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे हायर our student पे क्लिक करोगे, यहाँ पे प्लेसमेंट का कुछ स्ट्रक्चर लिखा हुआ है। प्लेसमेंट 2020 पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्लिक करने से फ़िलहाल कुछ नहीं हो रहा। इसका मतलब ये प्लेसमेंट 2017 का मैंने पीडीएफ डाउनलोड कर लिया, सॉरी 18 का। तो यहाँ बताया गया है कि कौन कौन से बच्चे हैं, इनका कहाँ कहाँ किस किस कंपनी में प्लेसमेंट हुआ है। अब प्लेसमेंट कितना हुआ है इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पर है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है जी। और एडमिशन प्रोसेस तो वही चीज़ है जो मैंने आपको अभी बताई कि फॉर्म भरो, फॉर्म का प्रिंट आउट लेके और जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स लेकर हैं वो कैंपस चले जाओ। ठीक है जी।
तो इसके बाद कोर्सेज ऑफर का मैंने आपको बता दिया। अच्छा, एक चीज़ और है, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि होम वाले पेज पर आएंगे हम। कोर्सेज ऑफ़र के सेक्शन में जो आपने कोर्सेज देखे, ज़रूरी नहीं है सभी कोर्सेज ये लोग ऑफ़र कर रहे हैं। आप नीचे आओगे, फॉर्म जब आप अप्लाई करोगे, एक सेकंड पहले हम फॉर्म वाले ऑप्शन पर आ जाते हैं। ये एडमिशन ओपन 2021-22 वाले ऑप्शन पर मैं आता हूँ और नीचे आऊँगा तो यहाँ पर देखो कोर्स अप्लाइड फॉर, यहाँ पर लिस्ट आएगी कोर्सेज़ की अप्लाई करने की। ठीक है जी, तो ये जो कोर्सेज़ की लिस्ट आ रही है सभी कोर्सेज़ इस वक्त अवेलेबल हैं। ठीक है, एनिमेशन हो गया, थ्री डी एनिमेशन हो गया, ग्राफिक डिज़ाइनिंग हो गया, इंटीरियर डिज़ाइनिंग हो गया, फाइन आर्ट्स एंड इलस्ट्रेशन हो गया, फैशन स्टाइलिंग हो गया, diploma in drafting and pattern making हो गया, certificate course in I A D graphic हो गया। ये सब कोर्सेज़ इस वक्त अवेलेबल हैं। तो आप इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में कोर्सेज़ देखना और इस कोर्सेज़ की जो फीस स्ट्रक्चर है और डिटेल, डिटेल इन्फॉर्मेशन है वो आपको कोर्सेज़ ऑफर्ड के सेक्शन में मिल जाएगी। ठीक है जी, तो यही दोस्तों आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट अपडेट दी। ये Short Term Courses आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ करें, मास्टर्स के साथ करें, अगर आप डी यू में पढ़ रहे हैं, एस ओ एल में हो, चाहे Ncweb में हो, तो आप इस कोर्सेज़ में एडमिशन ले सकते हैं। फीस स्ट्रक्चर वगैरह सब कुछ आप इस वेबसाइट पर जाकर दे सकते हैं। फॉर्म इस वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन फिल करिए, उसके बाद उस फॉर्म को लेकर और रिलेवेंट डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको बताया उसको लेकर कैंपस में जाकर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। ठीक है जी, क्योंकि वेबसाइट पर कंप्लीट डिटेल नहीं है। तो यही दोस्तों आज की इस वीडियो में अपडेट थी। I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.